नमस्कार मित्रों जब माता पार्वती ने महादेव को ही दान में दे दिया मित्रों जब माता पार्वती ने महादेव शिव को ही दे दिया था एक ब्राम्मण वालक को दान में मित्रों जब केलास परवत में कार्थिकिय का जन्म हुआ तो माता पारवती एवं भगवान शिव ने अपने इस पुत्र के छे रूपों के पालन पोशन के लिए उन्हें कृतिकाओं को सौप दिया जो सबतरिशी की पत्नियां थी महादेव शिव के कार्ट के को कृतिकाओं को सौपने का एक और कारण भी था कि कृतिकाओं की देख रेख में कार्ट के उन ग्यान को ग्रेंड कर लेंगे जो उन्हें देवताओं के सैनापती बनने के समय मदद करेगी तथा वह दुष्ट तारका सुर का वद कर देवताओं को उसके अत्याचारों से मुक्ति दिलाएंगे तारकासुर एक शक्तिशाली दैत्य जिसे ब्रह्मा जी का वर्दान प्राप्त था तथा वह केवल भगवान शिव के पुत्र के हाथों ही मारा जा सकता था जब कार्टिके बड़े हुए तो उन्होंने तारकासुर का वद किया तथा इसके बाद उन्हें दूसरे राज्ये उसके सुरक्षा के लिए भेज दिया गया अतहे इस प्रकार माता पार्वती अपने पुत्र कार्टिके के साथ ज़्यादा समय वितीत नहीं कर पाई माता पार्वती की एक पुत्री भी थी जिनका नाम अशोक सुंद्री था अशोक सुंद्री भी बाले अवस्था में ही ध्यान योग से प्रेरित होकर केलास परवसे दूर किसी अन्य इस्थान में तपस्या के लिए चली गई क्योंकि भगवान शिव भी अपना अधिकतर समय ध्यान में ही वितीत करते थे अतह माता पार्वती अकेले पन से परेशान होकर अपनी माता मैनावती के पास इस समस्या का उपाय पूछने गई देवी पार्वती की माता इस समस्या के गहराई में जाते हुए बोली कि असली समस्या तो तुम्हारे पती महादेव शिव है ये दिवह तपस्या के स्थान पर अपने परिवार को समय दें तो यह समस्या उत्पन ही नहीं होगी उसी समय नारद मुनी वहाँ प्रकट हुए तथा जब देवी पार्वती के माता ने नारद मुनी की सामने समस्या रखी तो नारद मुनी बोले कि यही समस्या एक वार देवराज इंद्र की पत्री इंद्राणी के साथ भी उत्पन हुई थी परन्तु उन्होंने इस समस्या से मुक्ति प्राप्ट करने के लिए देवराज इंद्र को मुझे दान कर दिया था क्योंकि देवराज इंद्र मेरे लिए किसी भी तरह से उप्योगी नहीं थे इसलिए मैंने उन्हें वापस इंद्राणी को सोप दिया तब से देवराज इंद्र अपना अधिक तर समय अपने घर में व्यतीत करती हैं तथा इंद्राणी को भी उनकी समस्या से मुक्ति मिल गई जब मेनावती एवं देवी पारवती ने नारद जी की एह बात सुनी तो उन्होंने बिचार किया कि क्यों ना वहवी महादेव को दान कर दें तब देवी पारवती ने नारद मुनी जी से पूछा कि आखिर उन्हें महादेव शिव को किसे दान करना चाहिए तव नारद मुनी ने उपाय सुझाते हुए माता पारवती से कहा कि देवी आप महादेव शिव को ब्रह्मा जी के चार पुत्र सनक, सनातन, सनंदन और संत कुमार को दान कर दो यह उत्तम रहेगा नारद मुनी की आग्या से माता पारवती ने महादेव शिव को ब्रहमा जी के चार पुत्रों को दान कर दिया माता पारवती सोच रही थी कि जब कुछ दिनों वाद चारो ब्रहम पुत्र महादेव शिव को उनके लिए अनुप योगी समझेंगे तो बे बापस माता पारवती को महादेव सौप देंगे परन्तु ऐसा नहीं हुआ चारो ब्रह्म पुत्रों ने महादेव शिव को अपना सेवक बना लिया इस पर माता पारवती अब और दुखी हो गई तथा उधर महादेव शिव के अनुपस्थिती में पूरी शिव का संचालन भी अस्तिव्यस्त होने लगा तब सवी देवता माता पारवती के साथ मिलकर उन चारों ब्रह्म पुत्रों के पास पहुँचे तथा भगवान शिव को बापस देने की प्रार्थना करने लगे माता पारवती ने उन ब्रह्म पुत्रों को समझाया कि अगर भगवान शिव पुना स्रिष्टी की संचालन में सयोग नहीं देते तो पूरी स्रिष्टी प्रलै में हो जाएगी इस प्रकार उन्हें बहुत समझानी पर चारों ब्रह्म पुत्रों ने महादेव शिव को बापस माता पारवती को सौप दिया तो बोलो हर हर महादेव मित्रों ये शिव प्राण की कथा आपको कैसी लगी मुझे कमेंट में बताईए कथा अच्छी लगी हो तो लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हाँ कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखिए मिलते हैं फिर एक और नई कथा के साथ तक तक के लिए हर हर महादेव